पापा की डेथ हो जाती है मायोकार्डियल इन्फार्क्शन की वजह से। मैं अपनी मम्मी के पास जाता हूँ और उन्हें कहता हूँ कि अब आपका बेटा पान दुकान पे नहीं बैठेगा, अब वो डॉक्टर बनने जा रहा है। एक साल में नीट क्रैक करना बिल्कुल इम्पॉसिबल सा लग रहा था। जब मैं रिजल्ट का पीडीएफ खोलता हूँ तो मेरा उसमें नाम ही नहीं था। मेरे से नीट नहीं हो पाएगा, मैं यहाँ से छोड़ के घर चले जाता हूँ और मुझे दुकान पर बैठना पड़ेगा, जो कि मुझे बिल्कुल से ही पसंद नहीं था। कि मैंने इतना मेहनत किया, मैंने सब कुछ दे दिया, तब भी मैं उस एग्जाम में सेलेक्ट क्यों नहीं हो पाया। दस पंद्रह हज़ार स्टूडेंट का ही बस सिलेक्शन हो पा रहा है, तो तुम कैसे ये एक्सपेक्ट कर सकते हो कि तुम सेलेक्ट हो जाओगे और वो सारे लोग जो इतनी मेहनत कर रहे हैं वो सिलेक्ट नहीं हो सकते। तो इसलिए तुमको अपने डिस्ट्रैक्शंस को अवॉइड करना होता है। हे एवरीवन, मेरा नाम Harshit Kumar है और मैं यूपी के एक फेमस मेडिकल कॉलेज AIIMS Raebareli में सेकंड ईयर एमबीबीएस स्टूडेंट हूँ। और इसके साथ ही मेरा एक छोटा सा यूट्यूब चैनल भी है जिसका नाम Harshit Kumar AIIMS है और उस पर करीबन तीन हज़ार सब्सक्राइबर है। जो नीट की जो जर्नी होती है ना, वो इतनी ज़्यादा आसान नहीं होती है, उसमें काफ़ी ज़्यादा डिफिकल्टीज आती है, मतलब अप्स एंड डाउन्स आते रहते हैं। तो अगर आपको कोई मेंटर या कोई गाइड मिल जाता है कि आप किस तरह से आपको कौन से स्पेसिफिक चीज़ें करनी है और आपको कौन सी चीज़ें नहीं करनी है, अगर आपको ये पता हो ना तो आप वो तीन चार ड्रॉप लेने से बच सकते हो। तो यही मैं यूट्यूब चैनल के थ्रू किया करता हूँ। अगर मैं अपनी बात करूँ तो मैंने नीट फर्स्ट अटेम्प्ट में क्रैक किया था और मेरे उसमें सिक्स फिफ्टी फाइव मार्क्स बने थे। तो आज मैं इस जोश टॉक्स के मंच पर अपनी लाइफ की जर्नी शेयर करने जा रहा हूँ। और मेरी जो नीट की जर्नी है ना यार, वो बाकी सारे नीट स्टूडेंट से थोड़ी सी अलग होने वाली है, क्योंकि जो मेरी नीट की एक्चुअल जर्नी से भी जो पहले की लाइफ की जर्नी थी वो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रगलिंग थी। तो मेरी जर्नी स्टार्ट होती है बिहार के समस्तीपुर डिस्ट्रिक्ट के एक छोटे से गाँव रोसड़ा से। अ, मैं एक लोअर मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करता हूँ और मेरे पापा का एक पान दुकान था और मेरी मम्मी एक हाउसवाइफ है। जिस समय मैं सेवन्थ क्लास में पढ़ रहा था उस समय मेरे लाइफ में कुछ ऐसा इंसिडेंट होता है जिससे मैं और मेरी फैमिली की लाइफ बहुत हद तक इफेक्ट हो जाती है। और उसमें मतलब ऐसा लग रहा था कि पूरा जीवन जो है अंधकारमय में चला गया है, आगे लाइफ का क्या होगा कुछ पता नहीं चल रहा था, क्योंकि उस समय मेरे पापा की डेथ हो जाती है मायोकार्डियल इन्फार्क्शन की वजह से। और मेरे घर में बस मैं, मेरे पापा, मेरी मम्मी और बस एक बड़ी दीदी थी जो कि मेरे से बस दो साल बड़ी है। तो उस टाइम पर इनकम सोर्स का और कोई जरिया भी नहीं था, जैसा मैंने आपको बताया कि पापा का बस पान दुकान था। और उस टाइम पर जो भी मतलब समाज के लोग थे या जो रिलेटिव्स थे वही कह रहे थे कि इसके पापा का तो पान दुकान है तो ये भी तो पान दुकान पर ही बैठ जाएगा और मतलब ये भी उससे थोड़ा बहुत कमाई लेगा। तो मुझे इस बात से काफ़ी ज़्यादा रोना आ गया। मुझे ये लगा कि यार मतलब मैं, मुझे पान की दुकान पर बैठने से कोई दिक्कत नहीं थी, लेकिन मुझे उस पान की दुकान को बैठकर उसको लाइफ लॉन्ग परस्यू नहीं करना था। तो ऐसा नहीं था कि मैं कभी पान की दुकान में बैठा नहीं हूँ, नहीं, मैं पहले बैठ चुका था, मैं पहले पान भी लगा चुका था, लेकिन ऐसा नहीं था कि मैं लाइफ ज़िंदगी भर बस वही करना चाहता था। मुझे ऐसा था कि नहीं यार, मुझे कुछ बड़ा करना है लाइफ में और कुछ अच्छा हासिल करना है। और इसलिए मैंने डॉक्टर बनने का सोचा कि जिस कारण से मेरे पापा की डेथ हुई है ना यार, वो कम से कम एटलीस्ट जितना हद तक हो सके मैं उसे इंप्रूव कर सकूँ और कुछ चेंजेस ला सकूँ। तो इसी के साथ लाइफ की जर्नी स्टार्ट होती है और फिर मम्मी जो है वो इसकी सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी ले लेती है। म-, मेरी मम्मी ये कहती है कि अगर तुम्हें पढ़ने की इतनी इच्छा है तो मैं अपना एक खुद का दुकान खोलूंगी, एक छोटा सा दुकान ही सही, लेकिन उससे मैं जो भी कमाई हो पाएगी उससे मैं तुमको पढ़ाई करवाऊंगी। तो मेरी मम्मी उस टाइम पर एक कॉस्मेटिक शॉप ओपन करती है अपना, और मम-, मेरी मम्मी दुकान का काम तो करती ही है और उसके साथ वो घर का काम भी देखती रहती है। मेरे डेडिकेशन और मेरी जो फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स है घर के, उसको देखते हुए जो स्कूल वाले होते हैं वो मेरे टेंथ तक की क्लास की फ़ी माफ़ कर देते हैं। लेकिन उसके बाद भी लाइफ की प्रॉब्लम सॉर्ट आउट नहीं होती है सारी तरह से, क्योंकि क्लास के साथ साथ मुझे थोड़ा बहुत दुकान का काम भी देखना पड़ता था। डेली सुबह उठकर तीन घंटे दुकान लगाना, उसको सारा मैनेज करना, फिर उसके बाद नौ बजे स्कूल जाना, फिर तीन बजे स्कूल से आना, फिर थोड़ा दुकान पर बैठना, फिर रात में दुकान पर बैठना, मतलब काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम्स होती है। इसी तरह से टाइम धीरे धीरे आगे बढ़ती गई और टेंथ क्लास का समय भी नज़दीक आ गया। फिर उसके बाद जैसे टेंथ क्लास खत्म होता है तो हमारे पास दो रास्ते होते हैं, एक पीसीएम और एक पीसीबी। पर जैसा कि लोग कहते हैं कि साइंस से आप ज़्यादा अच्छा कुछ कर सकते हो, एक तो अच्छी ज़िंदगी आप जा सकते हो, तो मैंने भी साइंस ही लेना ऑप्ट किया। और जैसा मैंने पहले भी आपको बता रखा है कि मैंने डॉक्टर बनने का सोचा था और डॉक्टर बनने के लिए इंडिया में NEET exam को क्रैक करना पड़ता है और उसके लिए आप आपको पीसीबी सब्जेक्ट आपका होना चाहिए, तो इसीलिए मैंने पीसीबी सब्जेक्ट को ऑप्ट कर लिया। अब पीसीबी सब्जेक्ट को मैंने ऑप्ट तो कर लिया था, लेकिन NEET कहाँ पर इतना हाईली कॉम्पिटिटिव एग्जाम जहाँ पर 20 से 25 लाख लोग एग्जाम देते हैं और मैं कहाँ एक एवरेज स्टूडेंट जो कि एक छोटे से गांव से आया हुआ था। तो ये सपना फिर से एक बहुत ही विशालकाय लक्ष्य जैसा लग रहा था कि मैं इतने बड़े सपने को कैसे पूरा कर पाऊंगा यार, मतलब ये तो मेरे से बिल्कुल इम्पॉसिबल सा लग रहा था। और ऊपर से कुछ रिलेटिव्स भी कहने लग गए कि बेटा NEET तो तुमसे हो नहीं पाएगा, उसको क्रैक करने के लिए तीन से चार अटैम्प्ट भी लग जाते हैं और मेरे चाचे का लड़का, मेरे भांजे का लड़का ने आज तक कभी नहीं किया तो तुम कैसे कर लोगे, तुम तो कोई रेलवे बैंकिंग का एग्जाम दे दो, तुमसे वही क्लियर हो जाए तो बहुत ही बड़ी बात है। और हमारे गांव से भी कोई डॉक्टर एज सच किसी ने कोई नहीं बन पाया था, तो बोले थे ये इतनी बड़ी बड़ी सपने मत देखो, ये सपना देखना ही छोड़ दो, छोटा मोटा काम कर लो, अपनी दुकान पर बैठ जाना या फिर कोई एक छोटी जॉब लेके बस काम कर लेना। मोस्टली लोग यही कहा करते थे। तो पर मुझे था ना यार कि मुझे ये काम करना है, तो मुझे डॉक्टर बनना है। एक बार अगर मैंने सोच लिया कि जो काम करना है वो करना है, क्योंकि मैं ये सोचता हूँ जिस इंसान का NEET में सिलेक्शन हुआ रहता है उसके पास भी दिन में चौबीस घंटे ही होते हैं और मेरे पास भी दिन में चौबीस घंटे ही है। तो अगर वो मेहनत करके उस एग्जाम को क्रैक कर सकता है तो मैं मेहनत करके उस एग्जाम को क्रैक क्यों नहीं कर सकता। बस ये जिद मेरे अंदर थी और ये इस जिद ने मेरे को आगे बढ़ा दिया और फिर लाइफ की जर्नी स्टार्ट होती है और मैं सोचता हूँ कि मतलब वो अब अच्छी तरह से प्रिपेयर करूँगा एग्जाम के लिए। लेकिन ये जो साल होता है वो साल होता है ट्वेंटी ट्वेंटी, यानी कि कोविड का टाइम, मतलब कोविड आता है, फिर से लॉकडाउन लग जाती है और सारी ऑफलाइन क्लासेज बंद हो जाती है। ऑफलाइन क्लासेज के बंद होने से ही मेरा जो सारा सपना मैंने देख रखा था कि ऑफलाइन क्लासेज जानी है, वहाँ पर जाके पढ़ाई करनी है या फिर वहाँ पर मतलब फिर मेडिकल कॉलेज में पहुँचना है, वो सारा सपना एक धूमिल सा दिखने लग जाता है। लगता है वो शायद अब पूरा ना हो पाए, क्योंकि उस टाइम पर ऑनलाइन क्लासेज भी इतनी प्रिविलेंट नहीं थी जितनी कि आज हो चुकी है। और धीरे धीरे करते करते पूरी एक साल मेरा बर्बाद हो जाता है। तो अब वो जो दो साल की जर्नी थी जिसको जिसमें मुझे NEET निकालना था, वो बस मुझे अब एक साल में ही कंप्लीट करना पड़ रहा था। तो वो एक साल में NEET क्रैक करना बिल्कुल इम्पॉसिबल सा लग रहा था। तो यहाँ पर मैं आप लोगों को एक बात कहना चाहूँगा कि जब भी आपको लाइफ में लगे ना कि ये काम बहुत ज़्यादा इंपॉसिबल है, ये तो मैं बिल्कुल भी नहीं कर सकता, इसको मुझे क्विट कर देना चाहिए, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता यार। उस टाइम पर मैं भी ऐसे एक्सक्यूजेस दे सकता था कि यार कोविड आ गया, लॉकडाउन लग गई, ऑफलाइन क्लासेज नहीं थी, इसी कारण से मैं NEET नहीं क्रैक कर पाया। लेकिन नहीं, उस टाइम पर मेरे रीजंस बहुत ही बड़े थे। उस टाइम पर मेरे रीजंस ये थे कि मुझे NEET क्रैक करना है और बहुत ही अच्छे मार्क्स से क्रैक करना है, जिससे मेरी फैमिली की कंडीशन इंप्रूव हो सके और मैं अपने कंडीशन को भी काफ़ी हद तक बेहतर ला पाऊँ। तो जब आपके रीजंस आपके एक्सक्यूजेस पर बहुत ज़्यादा हावी पड़ जाते हैं ना, तब आप किसी भी काम को कर सकते हो। तो फिर इसी के साथ एलेवंथ क्लास की एंड होते होते भी कोविड खत्म होता है और ऑफलाइन क्लासेज खुलनी स्टार्ट होती है। तो ऑफलाइन क्लासेज खुलनी स्टार्ट हुई तो मैंने सोचा चलो कोटा जाते हैं और कोटा में जाके पढ़ाई कंटिन्यू करते हैं।
तो कोटा में मैंने एलन का नाम बहुत सुना था कि वहाँ पर काफ़ी अच्छे टीचर थे, काफ़ी अच्छे फैकल्टीज़ है और मतलब काफ़ी अच्छा स्टडी इन्वायरमेंट, सब कुछ अच्छा है। तो मैंने वहाँ जाने का सोचा, लेकिन वहाँ उसकी फ़ीस भी इतनी ज़्यादा था कि मैं एफर्ट उसको कर ही नहीं सकता था। तो फिर उसके लिए मैं मैंने एलन का एसेट स्कॉलरशिप एग्ज़ाम दिया, जिससे मुझे कुछ स्कॉलरशिप मिली और कुछ फ़ीस की तो माफ़ मिल गई। लेकिन उसके साथ ही हॉस्टल और मेस के भी खर्चे इतने ज़्यादा थे कि उसको भी अफोर्ड कर पाना इतना ज़्यादा पॉसिबल नहीं था। तो इस कारण से उस टाइम पर मेरी मम्मी ने मुझसे एक बात की कि बेटा तुम्हारे पास बस, तुम्हारे पास केवल बस एक ही साल है, तुमको अगर NEET क्रैक करना है ना तो बस इसी साल में करना, और उसके बाद वरना मैं तुम्हें अफोर्ड नहीं कर सकती और उसके बाद तुम्हें घर पर ही आना पड़ेगा। तो ये चीज़ ने मेरे को एक फियर ऑफ फॉलिंग जो होता है ना वो मेरे में आ चुका था कि अगर मेरे से NEET इस टाइम क्रैक नहीं हुआ ना तो मतलब मैं ऐसा गिरूंगा, ऐसा गिरूंगा कि मैं लाइफ में कुछ नहीं कर पाऊंगा और मुझे दुकान पर बैठना पड़ेगा, जो कि मुझे बिल्कुल सही पसंद नहीं था। तो इस चीज़ ने मेरे को मोटिवेट किया, एक इंटरनल मोटिवेशन मिला कि नहीं Harshit, अब तो तुझे कुछ करके दिखाना है और एक मतलब अच्छे लेवल का डॉक्टर बनना ही है। तो फिर इसी जुनून के साथ मैंने वहाँ पे पढ़ाई स्टार्ट की और बिल्कुल सारी क्लासेज अच्छी तरह से ली, सारी रेगुलर क्लासेज लिया करता था और जो भी डाउट्स आए क्लास में उसे सॉल्व कर लिया करता था। जैसे मेरे से बहुत सारे लोग बोलते हैं कि भैया मुझे डाउट्स आते हैं लेकिन मैं क्लास में उसे पूछ नहीं पाता। तो यार ऐसा क्यों, तुम पूछा करो ना, पीछे से लोग हंस रहे हैं उससे क्या मतलब है। जब सिलेक्शन जिस दिन तुम्हारा होगा ना उस दिन सब लोग तुमको आके शाबाशी देंगे और बोलेंगे, जो पीछे से हंस रहे हैं ना उनका कोई कुछ नहीं होने वाला, वो फिर अब बाद में आके तुमको ही बोलेंगे कि यार तू सही था जो तू क्वेश्चन पूछ लिया करता था, आज हम लोग बैठ के रिग्रेट कर रहे हैं। तो ये चीज़ थी और इसी के साथ पढ़ाई कंटिन्यू की, सब कुछ बहुत ही सही से चल रहा था। लेकिन फिर से एक लॉकडाउन का फेज आता है कोविड का एक नया वेरिएंट के साथ, और फिर से ऑफलाइन क्लासेस सारी बंद हो जाती है। एक टाइम तो ऐसा आ गया था कि हॉस्टल में बस अकेला ही बचा रह गया था। तो उस टाइम पर जो हॉस्टल के ऑनर थे उन्होंने कहा बेटा तुम अकेले यहाँ पर क्या कर रहे हो, तुम भी घर चले जाओ। तो उस टाइम पर मुझे लाइफ का एक सबसे बड़ा डिसीजन लेना था, या तो फिर मैं घर चले जाऊं और क्लास ट्वेल्थ ही बर्बाद कर लूं जिस तरह से मैंने क्लास इलेवंथ को बर्बाद किया था, या तो फिर मैं क्लास कोटा में रहकर ही अपनी पढ़ाई कंटिन्यू करूं और क्लास ट्वेल्थ को इंप्रूव करके NEET में सेलेक्ट हो पाऊँ। तो इस टाइम पर मैंने सेकंड ऑप्शन ही चूज किया जो कि था कोटा में रहकर पढ़ाई करना। और ये ऑप्शन, हालांकि ये ऑप्शन थोड़ा सा रिस्की था क्योंकि इस टाइम पर कोविड केसेस बिल्कुल ही पीक लेवल पर चल रहे थे और उस टाइम पर अगर जिसे भी कोविड हो रहा था उसकी डेथ हो ही जा रही थी। तो ये बहुत ज़्यादा एक लाइफ चेंजिंग मतलब रिस्क था कि अगर उस टाइम पर मैं वहाँ पर रहा और मुझे कोविड हो गया तो बहुत ज़्यादा कुछ भी हो सकता था उस टाइम पर। लेकिन तब भी एक बात होती है ना कि लाइफ में कई बार आपको ऐसे डिसीजन लेने पड़ सकते हैं जो कि मतलब और लोगों के काफ़ी ज़्यादा अगेंस्ट हो, क्योंकि उस टाइम पर आपको भीड़ से आगे निकलना होता है। तो अगर आपको भीड़ से आगे निकलना है तो आपको कुछ ऐसे डिसीजन लेने पड़ सकते हैं। तो फिर उस टाइम पर मैंने कोटा के हॉस्टल में रह के अकेले पढ़ाई की। फिर अप्रॉक्स पाँच छः महीने बाद क्या होता है, लॉकडाउन फिर से खत्म होता है और सारी क्लासेज ऑफलाइन खुलना स्टार्ट हो जाती है। जब ऑफलाइन क्लासेज खुलती है तो मेरी जो कंडीशन होती है वो पहले से काफ़ी ज़्यादा अच्छी हो चुकी होती है। जहाँ पर क्लास इलेवंथ में मैंने पूरा एक साल बर्बाद कर चुका था और कुछ पढ़ाई नहीं की थी, उसी के विपरीत मैंने इस साल क्लास ट्वेल्थ में अच्छे से पढ़ाई की होती है और उसके साथ क्लास इलेवंथ की बैकलॉग्स को भी कवर कर लिया होता है, क्योंकि बैकलॉग्स का कवर होना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है NEET exam में। तो इसी के साथ पढ़ाई करता रहा और उस टाइम पर मेरे मॉक टेस्ट में मार्क्स जो है वो साढ़े चार सौ, साढ़े चार सौ, पाँच सौ के नंबर के अप्रॉक्स आ रहे थे। हालांकि ये नंबर इतने ज़्यादा नहीं थे कि गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज में मैं पहुँच सकूँ, लेकिन मुझे पता था कि अगर और मैं मेहनत करते रहूँगा ना तो मैं पक्का एक दिन गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज में पहुँच के ही रहूँगा। तो इसी के साथ और जर्नी आगे बढ़ती रही और मैं मॉक टेस्ट वगैरह देता रहा। पर अब क्या होता है, एक और एग्जाम आता है के S X. ये एग्जाम जो होता है वो एक रिसर्च पर्पस के लिए एग्जाम होता है और इसमें हमें कुछ स्कॉलरशिप मनी मिलती है अगर तुम उस एग्जाम को क्लियर कर लेते हो तो। तो मैंने उस, मैं उस एग्जाम का ही फॉर्म भरता हूँ और उस एग्जाम को देने के लिए जाता हूँ। लेकिन होता क्या है ना, एग्जाम के जस्ट एक दिन पहले मतलब मेरी तबीयत इतनी ज़्यादा ख़राब हो जाती है कि मैं बता नहीं सकता। मेरे घर और मेरे एग्जाम सेंटर के बीच की जो दूरी थी वो 100 किलोमीटर की थी, लेकिन उस ट्रैवल करते टाइम मुझे इतनी बार वोमिटिंग आती है, इतनी हेडेक्स आते हैं कि मैं मतलब बिल्कुल एग्जाम देने के मूड में ही नहीं था। और मुझे अभी भी अच्छी तरह से याद है कि मैं जब एग्जाम हॉल में गया था तो मैं बोतल में ओ आर एस लेकर गया था और उसके बाद जब मैं पहला क्वेश्चन देखा तो मुझसे पेन तक नहीं चल रहा था कि पेन कैसे चलाऊं। लेकिन तब भी किसी तरह से मैंने एग्जाम दिया और फिर एग्जाम हॉल से बाहर आया तो मुझे ऐसा तो जरूर लग रहा था कि मेरा सिलेक्शन तो हो ही जाएगा, भले ही अच्छी रैंक ना आए वो अलग मैटर है। तो मैं क्योंकि मैंने इसके लिए तैयारी बहुत की थी, सारे पी वाई क्यूज लगा लिए थे, सारे क्वेश्चंस कर लिए थे, जितना हो सकता था सब कुछ दे दिया था इस एग्जाम के लिए। फिर कुछ दिनों बाद इस एग्जाम का रिजल्ट भी आता है और ये बात होगी करीबन NEET के 10-15 दिन पहले की बात होगी। और उस टाइम पर मुझे इतना कॉन्फिडेंट था कि रिजल्ट में मेरा नाम आना ही आना है, लेकिन जब मैं रिजल्ट का पीडीएफ खोलता हूँ तो मेरा उसमें नाम ही नहीं था। क्योंकि और जब मैं अपना मार्क्स चेक करता हूँ तो उस तो उस एग्जाम की कट ऑफ गई थी 53 नंबर और मेरे उस एग्जाम में आए थे 52.75 नंबर, मतलब बस 0.25 नंबर के कारण मेरा उस एग्जाम में सिलेक्शन नहीं हो पाता है। और उस टाइम मैं इतना रोता हूँ कि मैं तुम्हें बता नहीं सकता यार, मतलब उस टाइम ऐसा लग रहा था भगवान मेरे साथ ही सब कुछ क्यों करता है, मतलब सारी प्रॉब्लम मेरी ज़िंदगी में ही क्यों आती है, मैंने इतना मेहनत किया, मैंने सब कुछ दे दिया, तब भी मैं उस एग्जाम में सेलेक्ट क्यों नहीं हो पाया यार। मतलब उस टाइम लग रहा था मैं सब कुछ क्विट कर दूँ, लाइफ में मेरा बस वही मोमेंट था जिसमें लगा कि अब सब कुछ क्विट कर दूँ, मेरे से NEET नहीं हो पाएगा, मैं यहाँ से छोड़ के घर चले जाता हूँ, NEET exam मुझे नहीं देना। लेकिन उस टाइम पर जो एक होता है ना फैमिली सपोर्ट, फैमिली सपोर्ट किसे कहते हैं वो वहाँ पर इंपॉर्टेंस पता चलती है कि पेरेंट का सपोर्ट होना बहुत ज़्यादा जरूरी है लाइफ में। अगर आपके पास पेरेंट का सपोर्ट नहीं है ना तो आप मतलब बहुत ज़्यादा लाइफ बहुत मुश्किल हो जाती है। तो वहाँ पर दीदी और मम्मी ने मेरे को काफ़ी ज़्यादा समझाया कि Harshit तुमने साल भर तो मेहनत की है ना, तुमने अगर मेहनत की है तो भगवान पर विश्वास रखो, वो तुम्हारे लिए कुछ अच्छा ही करेंगे। तो इसी कॉन्फिडेंस के साथ मैं भी अपनी जो 15-20 दिन बचे थे उसमें काफ़ी अच्छी तरह से मेहनत करने लग गया। तो मम्मी और दीदी की इस बात को सुनकर मतलब मैं पूरा लास्ट के 10-15 दिनों में अपना जी जान लगा दिया और मैं ये देखता ही नहीं कि कब दिन है कब रात है, जिस टाइम टाइम मिला उस टाइम पढ़ना स्टार्ट कर दिया। जैसे मेरे से काफ़ी ज़्यादा लोग पूछते हैं कि भैया आप अपना टाइम टेबल कैसे मैनेज करते हो, तो यार अगर तुम एक NEET एस्पिरेंट हो ना, या फिर अगर तुम कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, तो तुम्हारे पास कुछ काम करने को होना ही नहीं चाहिए। तुम्हें बस पढ़ना है, खाना है और सोना है। तुम्हें अगर इस तीनों काम के अलावा और कोई काम अगर करने को दिख रहा है तो तुम भाई तुम कॉम्पिटिटिव एग्जाम क्लियर कर ही नहीं सकते। अगर तुम्हें ऐसा लग रहा है कि मुझे मूवी देखनी है, मुझे वेब सीरीज देखनी है, मुझे मतलब कुछ रील चलानी है, मुझे इंस्टाग्राम देखना है, तो यार तुम कॉम्पिटिटिव एग्जाम क्लियर नहीं कर सकते यार। जहाँ पर कॉम्पिटिशन इतना ज़्यादा है, 25 लाख से प्लस लोग एग्जाम दे रहे हैं और उसमें से भी 10-15 हज़ार स्टूडेंट का ही बस सिलेक्शन हो पा रहा है, तो तुम कैसे ये एक्सपेक्ट कर सकते हो कि तुम सिलेक्ट हो जाओगे और वो सारे लोग जो इतनी मेहनत कर रहे हैं वो सिलेक्ट नहीं हो सकते। तो इसलिए तुमको अपने डिस्ट्रैक्शंस को अवॉइड करना होता है और उसके लिए तुम्हारे अंदर का एक इंटरनल मोटिवेशन बहुत ज़्यादा स्ट्रांग होना चाहिए। तो इसी के साथ मैं लास्ट के पंद्रह दिन में बहुत ज़्यादा अच्छी तरह से मेहनत करता हूँ। हाँ, एक और बात मैं बता दूँ, मतलब मैं उस टाइम पर इस लेवल पर पढ़ाई कर रहा था कि अगर मैं मेस में भी जा रहा हूँ खाने के लिए तो उस टाइम पर मैं फ़ोन में पीडीएफ ओपन कर लेता था और चीज़ों को पढ़ते रहता था। हालांकि ये बात थोड़ी सी आप लोग को अजीब लग रही होगी कि ये कैसी हरकतें कर रहा है, लेकिन मैं बता दूँ कि अगर किसी एक एवरेज स्टूडेंट को एक साल के अंदर नीट क्रैक करना होता है ना, तो उसको एक कुछ पागलपंती वाली हरकतें भी करनी पड़ जाती है। तो फिर इस तरह से पढ़ाई चलती रहती है और फिर वो दिन आ जाता है जिस दिन का हम सभी नीट स्टूडेंट को बेसब्री से इंतजार रहता है, NEET exam का डे सत्रह जुलाई दो हज़ार बाईस। फिर उस दिन मेरा एग्जाम सेंटर पड़ता है जयपुर में, मैं मैं जयपुर जाता हूँ एग्जाम देने के लिए और फिर वहाँ पर सब कुछ सही चल रहा था, O M R C distribute हुई, लेकिन उसके बाद क्या होता है, गलती से मेरा एडमिट कार्ड थोड़ा सा फट जाता है। तो उस टाइम पर बहुत ज़्यादा एक पैनिक सिचुएशन क्रिएट हो जाती है कि यार अब मैं क्या करूँ, ये मेरे से क्या हो गया, क्या पता मेरा ये कार्ड रिजेक्ट हो जाएगा तो मेरे साथ क्या होगा। तो उस टाइम पर मैं जाकर थोड़ा इन्विजिलेटर से बात करता हूँ, वो बोलते हैं ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, ये छोटी बात है, इससे कुछ नहीं होने वाला। तो फिर मैं अपने तीन घंटे बीस मिनट आराम से बिताता हूँ और जो भी क्वेश्चन हो सकते हैं उसको सही से अटेम्प्ट करके आता हूँ। फिर एग्जाम सेंटर से जब मैं बाहर निकलता हूँ तो मुझे ऐसा लगता है कि यार सिलेक्शन तो हो ही जाएगा, भले ही रैंक ना आए वो अलग मैटर है। और फाइनली वो दिन आ ही जाता है जिसके लिए Harshit ने दिन रात मेहनत की थी। वो दिन होता है रिजल्ट का दिन, और जहाँ पर मेरे नंबर होते हैं six fifty five with rank three four one four, all India rank three four one four. तो मुझे आज भी वह पल बहुत ही अच्छी तरह से याद है। वह दिन होता है सेवन सितंबर 2022 का और रात के बज रहे होते हुए करीबन ग्यारह पंद्रह के अप्रोक्स कि जिस टाइम मेरा रिजल्ट आता है और एनटीए की वेबसाइट पर मैं खोलता हूँ और उस टाइम पर मेरे मार्क्स बनते हैं सिक्स फाइव फाइव और ऑल इंडिया रैंक होती है थ्री फोर वन फोर। मतलब उस टाइम पर जो मेरी मम्मी के आंखों में खुशी के जो आंसू थे ना यार, वो मैं एक्सप्लेन कर नहीं सकता था। उनकी जो भी छः सात सालों की मेहनत थी, वो जो दुकान का काम संभाल रही थी, घर का काम संभाल रही थी, और मेरी दीदी ने मेरी जर्नी में जितना हेल्प किया और फिर मैंने जो दिन रात जगकर इतना हेल्प किया, वो आज सक्सेसफुल सा लग रहा था। लग रहा था कि हाँ आज वो वर्थ इट है, क्योंकि मैं अपनी लाइफ को अब चेंज करने के डायरेक्शन में जा चुका था। और जो रिलेटिव्स ये बोल रहे थे कि अरे यार तेरा तो, अरे बेटा तेरा तो कुछ नहीं हो पाएगा, तुम तो कुछ क्लियर नहीं कर पाओगे, वो अब करने लग गए थे। मुझे तो पहले से ही पता था कि ये बच्चा बहुत ज़्यादा टैलेंटेड है, ये कुछ ना कुछ तो जरूर से कर लेगा। तो इस तरह के वर्डिंग चेंज होते हैं। तो यहाँ पर मैं आप सब लोग टीनेजर्स को एक बात कहना चाहूँगा कि आपके रिलेटिव्स हमेशा कुछ ऐसा ना ऐसा वर्ड बोलते रहते होंगे जिससे आपको थोड़ा सा डिमोटिवेट फील होता होगा, लेकिन आपको क्या करना है ना, आपको अपनी कमजोरियों पर काम करना है, आपको कभी उनको इंस्टेंट रिप्लाई नहीं देना है और काम ऐसा करना है कि वो काम उनके कानों तक खुद पहुंच जाए, तुम्हें उसको बोलने की जरूरत ना पड़े। तो इस तरह से काम किया करो। फिर उसके बाद नीट काउंसलिंग की प्रोसेस होती है और फिर मुझे AIIMS रायबरेली कॉलेज अलॉट होता है। फिर उसके बाद मैं फर्स्ट ईयर में आता हूँ। फर्स्ट ईयर का जर्नी मतलब काफ़ी ज़्यादा अच्छी रहती है। तो फिर एडमिशन होने के बाद मैं अपनी मम्मी के पास जाता हूँ और उन्हें कहता हूँ कि अब आपका बेटा पान दुकान पे नहीं बैठेगा, अब वो डॉक्टर बनने जा रहा है। तो फिर इस लाइन ने मतलब मम्मी को काफ़ी ज़्यादा एक प्राउड फील करवा दिया और उन्होंने मेरे को बहुत ज़्यादा शाबाशी दी और मुझे भी काफ़ी हद तक ये लगा कि हाँ मेरी जो मम्मी की जो मेहनत थी वो आज सफल होते हुए दिख रही है। तो अब मैं बात करता हूँ उन स्टूडेंट्स के बारे में जो मेरे जैसे ही कंडीशन में हैं, लेकिन वो भी डॉक्टर बनने का सपना देख रहे हैं और वो कुछ लाइफ में बहुत बड़ा करना चाहते हैं। तो अगर वो NEET exam क्रैक करने की सोच रहे हैं तो उनके लिए कुछ स्पेसिफिक चीज़ें ही करनी है। मेरे टाइम पे तो उतनी ज़्यादा रिसोर्सेज नहीं थी, ऑनलाइन क्लासेज उतनी नहीं चल रही थी, तो काफ़ी ज़्यादा मुश्किलें थी। लेकिन अभी पर ऑनलाइन रिसोर्सेज काफ़ी ज़्यादा अवेलेबल है और आप बहुत ही मिनिमल पैसों में ही आप अपनी डॉक्टर बनने के सपने को पूरा कर सकते हैं। जैसे यूट्यूब पे तो सारे लेक्चर्स फ्री के पड़े हुए हैं, अगर आपको क्या करना है, आपको बस सही तरह से पढ़ना है उन चीज़ों को और सही तरह से मॉक टेस्ट देते जाने। जैसे अगर मैं अपनी बात करूँ तो मैंने बुक्स में बायोलॉजी को तो सिंपल सी बात है, आपको बस एनसीईआरटी पढ़नी है, एनसीईआरटी के अलावा और कुछ भी नहीं पढ़ना। अगर आप किसी कोचिंग में हो और आपको अगर कुछ और पढ़ाया भी जा रहा है तो जस्ट मेरा मानना है कि उसको जाओ, उसको डस्टबिन में फेंक दो, उसको बुक पढ़ने का कोई भी सेंस नहीं बनता, बस आपको एनसीईआरटी ही पढ़नी है बायोलॉजी के लिए। और अगर बात करें केमिस्ट्री में, तो केमिस्ट्री में आप पढ़ सकते हो कुछ एक्स्ट्रा चीज़ें, मतलब अगर कोई मॉड्यूल है आपके पास तो आप मॉड्यूल को पढ़ सकते हो। और उसके साथ ही अगर फिजिक्स में बात की जाए तो फिजिक्स में आपको क्वेश्चन प्रैक्टिस पे सबसे ज़्यादा फोकस करना है। एनसीईआरटी को बेस लेवल मान के चलो कि हाँ एनसीईआरटी में जो चीज़ें दी गई है वो तो पढ़नी है, लेकिन उसके साथ आपको जो क्वेश्चन प्रैक्टिस है, लाइक आप डीसी पांडे से कर सकते हो या फिर आप मॉड्यूल से कर सकते हो, जहाँ से क्वेश्चन हो सके आप वहाँ से क्वेश्चन को किया करो। और इन तीनों सब्जेक्ट में आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन तो मस्ट करके जाने, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से हर साल सत्तर से अस्सी परसेंट क्वेश्चन आ ही जाते हैं। तो अगर आपका प्रीवियस ईयर वाला पार्ट अगर मजबूत रहेगा ना तो आप मतलब काफ़ी कुछ कर सकते हो, मतलब आपके नंबर अपने आप बढ़ जाएंगे। और रही बात कि आपको तीनों सब्जेक्ट को कैसे पढ़ना है, तो उसके लिए आपको एक अच्छी स्ट्रेटजी बनानी पड़ेगी कि तीनों का इक्वल टाइम डिस्ट्रीब्यूशन दो। मतलब अगर आपको बायोलॉजी अगर थोड़ी सी टफ भी लग रही हो तो बायोलॉजी को थोड़ा कम टाइम दे दो, लेकिन मैक्सिमम स्टूडेंट के साथ ये होता है कि उनको फिजिक्स टफ लगती है, तो, तो फिजिक्स को आप क्या कर सकते हो, फिजिक्स को ज़्यादा टाइम दो जिससे वो आसान बन पाए। और सबसे ज़्यादा जो मेन इंपॉर्टेंट पार्ट, पार्ट होता है neet preparation का वो होता है रिवीजन। अगर आप रिवीजन पे ध्यान नहीं देते हो ना तो फिर आपका कोई मतलब नहीं रहेगा, आपने चाहे कोई चीज़ पूरी क्यों ना पढ़ ली हो। तो एक टॉपर और एक ड्रॉपर में डिफरेंस बस इसी बात का होता है कि जो टॉपर होता है वो रिवीजन और मॉक टेस्ट पे काफ़ी ज़्यादा फोकस करता है, और एक जो ड्रॉपर होता है ना ही वो रिवीजन में फोकस करता है या तो वो मॉक टेस्ट पे फोकस नहीं करता। तो आपको रिवीजन और मॉक टेस्ट पे तो बहुत अच्छे से बैलेंस बना के चलना है, आपको दोनों कामों को बहुत अच्छे से करना है। पढ़ाई तो सब करते हैं, पढ़ते तो दो लाख लोग भी है, दो तीन लाख लोग पढ़ते हैं, लेकिन क्यों सबका सिलेक्शन क्यों नहीं हो पाता? हाँ, रीज़न यही कि आपको रिवीजन बहुत करना है, क्योंकि आप एक चीज़ पढ़कर सब कुछ याद नहीं कर सकते यार, आपको बार बार चीज़ों को रिवाइज करना पड़ेगा तभी आप चीज़ों को अच्छी तरह से याद रख पाओगे। और उसके साथ ही मॉक टेस्ट, क्योंकि मॉक टेस्ट में जितनी आप गलतियां करते हैं उस गलतियों से आपको सीखना पड़ता है और वो सीख कर ही आप वो एग्जाम में आप अगली मिस्टेक नहीं कर पाते। तो इसलिए रिवीजन और मॉक टेस्ट पे जरूर से फोकस करना अगर NEET में सिलेक्शन चाहिए तो। तो जिस तरह से लोग बोलते हैं कि छोटे गांव और बिहार से आने वाले लोग ज़्यादा कुछ नहीं कर पाते, उनकी मेंटालिटी ऐसी नहीं होती, तो देखो यार ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। अगर मैं एक छोटे से पान दुकान से बढ़कर एक डॉक्टर बन सकता हूँ तो मेरा मानना है कि तुम लोग भी अपने लाइफ में बहुत ही अच्छा कुछ कर सकते हो। बस तुम्हारे अंदर एक कॉन्फिडेंस होना चाहिए। तुम डॉक्टर तो क्या, तुम डॉक्टर, इंजीनियर, आईएएस जो चाहो वो कर सकते हो यार, तुम बहुत कुछ कर सकते हो अपने लाइफ में। और मेरा एम लास्ट यही रहने वाला है कि मतलब मैं जितना हो सके दूसरों लोग की लाइफ में कुछ कंट्रीब्यूशन दे सकूँ और इस और इस देश में बस अपना नहीं, इस दुनिया में अपने इस भारत देश का नाम रोशन कर सकूँ। थैंक्स।
हेलो एस्पिरेंट्स, हम में से बहुतों का सपना है डॉक्टर बनने का, देश के टॉप गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेजेस से एमबीबीएस करने का। जैसे कि हम सभी जानते हैं, इन कॉलेजेस में एडमिशन पाने के लिए हमें NEET एग्जामिनेशन को क्लियर करना होगा, लेकिन ये जर्नी बहुत मुश्किल है।
हम NEET की प्रिपरेशन कब और कहाँ से करें, कौन से स्टडी मटेरियल यूज करें, कोचिंग लें कि नहीं, और लें तो कौन से कोचिंग में एडमिशन लें। हमारे मन में बहुत क्वेश्चंस हैं, लेकिन हमारे पास शायद गाइडेंस पाने का सही जरिया नहीं है। और इसलिए बहुत से एस्पिरेंट्स ने जोश से रिक्वेस्ट किया कि क्या जोश टॉक्स aspirants को हेल्प कर सकते हैं उनकी इस जर्नी में। जोश टॉक्स पर बहुत से नीट रैंकर्स और नीट टीचर्स और कोचिंग्स आती हैं अपनी सक्सेसफुल कहानी सुनाने। जोश टॉक्स ने उन्हें रिक्वेस्ट किया कि क्या ये कोचिंग्स जोश की फैमिली से बात करेंगे और हमारे डाउट्स सॉल्व करेंगी। डाउट्स जैसे कि प्रिपरेशन स्टार्ट कैसे करें, कौन सी कोचिंग लें, ऑफलाइन या ऑनलाइन, कौन से स्टडी मटेरियल्स यूज करें, क्या कोचिंग फीस में कुछ डिस्काउंट हो सकता है। आज मुझे बहुत ही खुशी है हम सबके साथ ये शेयर करते हुए कि वो मान गए हैं। बृजमोहन गुप्ता सर, जिन्हें हम बड़े भैया के नाम से भी जानते हैं, उनकी विद्या मंदिर क्लासेस यानी कि वीएमसी क्लासेस अब हमें कांटेक्ट करेंगी और हमारे क्वेश्चंस को आंसर करने में हमारी हेल्प करेंगी। हम वीएमसी क्लासेस से अपने सारे डाउट्स पूछ सकते हैं और घर बैठे अपने डाउट्स को क्लियर कर सकते हैं। जोश टॉक्स और भी इंस्टीट्यूट्स एंड टीचर्स से रिक्वेस्ट कर रहा है कि वो जोश के स्टूडेंट्स को घर बैठे फोन पर गाइडेंस और इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करें। तो नीचे एक फॉर्म दिया गया है, अगर हम चाहते हैं कि हमें इस इंस्टीट्यूट से फोन आए तो हम अपने नाम और नंबर शेयर कर सकते हैं। आपको जब फोन आए तो ये मेंशन करना मत भूलना कि आप जोश फैमिली के पार्ट हैं, ताकि आपको फीस पर एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल पाए। Best of luck to all the aspirants. जोश हमेशा हमारे साथ खड़ा है। जय हिंद।